हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ आप लोग अपने Blogger पोस्ट की इमेजेस को कैसे कंप्रेस कर सकते हैं कि उसकी क्वालिटी बिल्कुल भी लो नहीं होगी और कौन सा बेस्ट फॉर्मेट रहता है ऑप्टिमाइज करने के लिए अपनी इमेज को, ताकि आपकी पोस्ट ज़्यादा से ज़्यादा रैंक करे और आपकी इमेजेस अगर वेल ऑप्टिमाइज्ड रहती है तो आपके आर्टिकल्स रैंक करने के चांस ज़्यादा रहते हैं। तो इसलिए पूरा मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, कंप्रेस करने के साथ साथ ऑप्टिमाइज करके पूरा दिखाऊंगा इस वीडियो में। तो यहाँ पर पहले तो आप लोग को एक इमेज सेलेक्ट कर लेना है। इमेज जैसे ये मैंने एक डाउनलोड किया हुआ है, मैं आप लोगों को रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप लोग अपनी यहाँ पर किसी भी गूगल से या फिर किसी website से जो स्टॉक फ्री इमेजेस प्रोवाइड करती है वहाँ से आप डाउनलोड करें। मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप लोग अपनी खुद इमेज बनाएं, चाहे आप एलिमेंट्स यूज़ कर लें। मैंने उसके ऊपर वीडियो बनाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है। खुद इमेज बनाने का पूरा ट्यूटोरियल है वो, अपने ब्लॉग पोस्ट के लिए आप खुद इमेज बनाएंगे ज़्यादा बेटर रहेगा। अब मैं आप लोगों को यहाँ पर कंप्रेस करके यहाँ पर दिखाता हूँ, ये इमेज है जैसे। तो पहले आप लोगों को इस पर टच करना है और एक बार प्रॉपर्टीज़ पर चला जाना है। यहाँ पर हम लोगों ने प्रॉपर्टीज़ का जनरल पर हम लोग आ गए, जनरल पर क्लिक करके तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है जेपीईजी, जेपीजी फॉर्मेट है ये। आपके में पीएनजी, वेबपी कुछ भी लिखा हो सकता है। तो आप लोगों को पहले ये देख लेना है आपका कौन सा फॉर्मेट है, मेरा जेपीजी है। तो यहाँ पर अब हमें आ जाना है गूगल क्रोम पर, यहाँ पर सर्च करना है सिंपली E Z G I F dot com, ये एक website है, आपको सिंपली इसे सर्च कर लेना है। अब आप लोगों को सिंपली यहाँ पर देखिए ऊपर काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, आपको वेबपी पर क्लिक करना है। जो ये वेबपी फॉर्मेट रहता है ये सबसे ज़्यादा अच्छा फॉर्मेट रहता है। अगर आप लोगों को अपनी इमेज को यहाँ पर कंप्रेस करना है, अच्छे से ऑप्टिमाइज के साथ यूज़ करना है अपने ब्लॉग पोस्ट के लिए, तो वेबपी फॉर्मेट सबसे बेस्ट रहता है। तो आप लोगों को पहले यहाँ पर वेबपी यहाँ पर लिखा WebP to G I F, J P G to WebP. तो आपका अगर पी एन जी है तो आप P N G to WebP पर क्लिक कर दीजिए, नहीं तो J P G to WebP. तो मेरा जे पी जी है तो मैं इस पर इस पर क्लिक कर देता हूँ, J P G to WebP, इस पर मैंने क्लिक कर दिया। अब यहाँ पर देखिए चूज़ फाइल का ऑप्शन आया तो मैं उस इमेज को यहाँ पर चूज़ कर लेता हूँ। ये मैंने एक इमेज यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया है। इसके बाद आप लोगों को सिंपली यहाँ पर अपलोड पर क्लिक कर देना है। तो अपलोड पर जैसे ही हमने क्लिक किया, देखिए यहाँ पर online JPG to WebP converter लिखा हुआ है, नीचे आना है कन्वर्ट टू वेबपी लिखा होगा, तो आपको उस पर क्लिक कर देना है। आप अगर पीएनजी हो तो मैंने ऊपर आप लोगों को जैसे स्टार्टिंग में बताया था कि यहाँ पर पीएनजी टू जेपीजी भी मिल जाता है, यहाँ पर पीएनजी टू वेबपी और जेपीजी टू वेबपी भी मिल जाता है। तो दोनों में से आपका जो हो वो आप लोग फॉर्मेट ले लीजिए। अब देखिए मेरा यहाँ पर जेपीजी इमेज था तो यहाँ पर कन्वर्ट हो चुका है, ये कन्वर्टेड इमेज है। इसे आपको सिंपली यहाँ से अब कर लेना है यहाँ पर सेव। यहाँ पर मैं इसे वन नेम दे देता हूँ। तो ये देखिए वेबपी फॉर्मेट पे हो चुका है। अब आप लोगों को इसी इमेज को यहाँ से देखिए ये रिसाइज इसके नीचे लिखा हुआ है, यहाँ से आप लोग जा सकते हैं, नहीं तो आप लोग डायरेक्ट रिसाइजर पे जा सकते हैं। देखिए ये इमेज है, अब आप लोगों को रिसाइज पर क्लिक करना है इस, इसी पे, और इस इमेज को रिसाइज करना है। इसका साइज यहाँ पर मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगा जो कि 400 यहाँ पर कर देना है आप लोगों को, और इसे कर देना है यहाँ पर सिलेक्ट करके स्ट्रेच टू फिट, और फिर रिसाइज इमेज पर क्लिक कर देना। देखिए 41 के बी का ये इमेज है, यहाँ पर ये रिसाइज होने के बाद 12 के बी का सिर्फ बचा हुआ है। तो इसे मैं सेव कर लेता हूँ।
इसका नेम मैं कर देता हूँ फाइनल। अब मैं यहाँ पर फोल्डर पर आ गया। अब मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखाता हूँ, ये जो इमेज थी ओरिजिनल, ये कुछ इस तरह थी। और इसके बाद जो मैंने यहाँ पर कंप्रेस किया फाइनल, देखिए मैं इसे भी ओपन करके दिखा दिखाता हूँ, ये वेब पी फॉर्मेट पे अब हो गई है। तो देखिए ये हमारा जो कंप्रेस्ड इमेज है जो हमने यहाँ पर कंप्रेस करने के वाली है, इसकी क्वालिटी बिल्कुल भी लो नहीं हुई है जैसी वो ओरिजिनल थी। मैं आपको ये दिखाता हूँ, ये ओरिजिनल वाला है जो ओरिजिनल था और ये है कंप्रेस्ड। दोनों में ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं बचा है। और आपने कितने, हमने यहाँ पर कितना ज़्यादा इसे कंप्रेस कर दिया है और देखिए क्वालिटी बिल्कुल भी लूज नहीं हुई है। अब आप इस वेब पी फॉर्मेट की जो इमेज है इसे यूज़ कर सकते हैं अपनी website में रीनेम करके बहुत ही आसानी से। वेब पी फॉर्मेट पे आप लोग यूज़ कीजिए अपनी website में इमेजेस को, तो ये बेटर रहेंगे आपकी सर्च रैंकिंग के हिसाब से। तो गाइस ये था टेक्निक, आप लोग कैसे अपनी इमेजेस को ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं अपनी ब्लॉग पोस्ट के लिए बहुत ही आसानी से। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ वाले बेल आइकन को टर्न ऑन करना मत भूलेगा। और अगर आपको किसी और चीज़ से प्रॉब्लम हो तो आप मुझे comment box में ज़रूर बताइएगा।